हेलो फ्रेंड्स, मैं सुनील और आप देख रहे हैं फिजिकल एजुकेशन चैनल। तो आप, मैं पूरा ऑब्जेक्टिव टाइप्स क्वेश्चन सीरीज चला रहा हूँ। अब इसमें सभी गेम्स के लगभग कुछ तो पहले से डाल चुका हूँ और अभी कुछ जो बचा है उसके गेम्स के आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मेरी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाए। चलिए शुरू करते हैं। तो टेबल टेनिस से शुरू करते हैं। पहला है, टेबल टेनिस खेल की शुरुआत किस देश में हुई? तो टेबल टेनिस का जो शुरुआत हुआ था वो ख इंग्लैंड से हुआ था। टेबल टेनिस कैसा खेल है? तो टेबल टेनिस इंडोर गेम है, ठीक है। तो दूसरा का आपका का आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन, टेबल टेनिस बॉल के निर्माताओं ने इस खेल का नाम क्या रखा? तो इसका जो नाम रखा था पिंग पोंग रखा था, है ना। तीसरा क्वेश्चन का ख आंसर सही है। चौथे का देखते हैं, पहले टेबल टेनिस खेल को लोग किस समय खेला आ, खेलना पसंद करते थे? तो किस समय खेलना पसंद करते थे? ये आपका रात के खाना खाने के बाद खेलना पसंद करते थे। नेक्स्ट, पिंग पोंग एसोसिएशन का नाम बदलकर टेबल टेनिस एसोसिएशन कब रखा गया? तो ये आपका रखा गया था, देखिए क है कि ख है, देखिए उन्नीस सौ पचपन दिया है और अंठावन दिया है, ये आपका है आंसर ग, यानी 1926। तो ये याद रखेंगे। भारतीय टेबल टेनिस एसोसिएशन की स्थापना कब हुई? तो भारतीय टेबल टेनिस का जो स्थापना हुआ था वो उन्नीस सौ आपका अड़तीस में हुआ है, है ना। छब्बीस छब्बीस चार तीस, तीस आठ अड़तीस, तो आठ चार बारह साल बाद याद रखेंगे, तब याद रहेगा आपको। टेबल टेनिस को ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया? तो टेबल टेनिस को शामिल किया गया था उन्नीस सौ अट्ठासी सियोल दक्षिण कोरिया में। ग आंसर सही है। टेबल टेनिस खेल को एशियाई खेलों में कब शामिल किया गया? तो टेबल टेनिस को एशियाई खेलों में, अधिकतर एशियाई खेल में जो है आपका उन्नीस सौ अंठावन टोक्यो जापान में हुआ है और उन्नीस सौ अंठावन में बहुत सारे खेल को जो है वहाँ जापान में ऐड किया गया था। तो याद रखेंगे आपको, एक ट्रिक है। चलिए नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं आपका, विश्व टेबल टेनिस प्रतियोगिता का आयोजन मुंबई में कब किया गया? तो सबसे पहले ही हुआ था ये उन्नीस सौ, यानी विश्व टेबल टेनिस आपका मुंबई में हुआ था। तो ऐसा अलग से मतलब ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इसीलिए है। चलिए उन्नीस सौ बावन में हुआ था ये।
अब देखते हैं दसवां क्वेश्चन, टेबल टेनिस के खिलाड़ी को क्या कहते हैं? टेबल टेनिस के जो खिलाड़ी होते हैं उसको आप पैड उसमें रख, रखते हैं, ठीक है, तो इसको क्या बोलेंगे? पेडलर्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, टेबल टेनिस खेल की विश्व पुरुष टीम प्रतियोगिता में विजेता को कौन सा कप दिया जाता है? तो विश्व जो होता है उसमें स्वेथलिंग कप जो है आपका दिया जाता है। ख आंसर सही है। टेबल टेनिस खेल की विश्व महिला टीम प्रतियोगिता में विजेता को कौन सा कप दिया जाता है? तो इसमें कार्बी लॉन कप आपका ग आंसर सही होगा। चलिए कार्बी लॉन कप दिया जाता है। तो महिला और पुरुष का ये इंपॉर्टेंट दोनों क्वेश्चन ग्यारहवां बारहवां को आप लोग लिख के रख लीजिए, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट है, टेबल टेनिस खेल में विश्व की प्रथम प्रतियोगिता कब आयोजित की गई? तो सबसे पहला जो आयोजित किया गया था वो 1921 में हुआ था, विश्व की प्रथम प्रतियोगिता 1921। ये तीनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो मतलब टेबल टेनिस से अगर क्वेश्चन आएगा तो इन तीनों में से एक क्वेश्चन आना संभव है मेरे ख्याल से जहाँ तक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, एक्सक्यूज मी। चलिए नेक्स्ट, विश्व टेबल टेनिस संघ की स्थापना कब की गई? तो ये आपका 1926 में आपने पहले भी देख चुका है इस क्वेश्चन को। और विश्व टेबल टेनिस संघ की स्थाप प्रथम अध्यक्ष कौन था? प्रथम अध्यक्ष था इसका अधम सरारा, ठीक है, इसका कौन था? अधम सरारा था। और विश्व टेबल टेनिस संघ का जो 2015 अध्यक्ष 2015 में ये कार्न डबरासी थे। और अभी का 1900 जो मतलब सॉरी 2018 का देख लेंगे, 2015 का तो था ये, अभी भी है या नेक्स्ट है उसको गूगल से सर्च करना पड़ेगा। विश्व टेबल टेनिस संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो विश्व टेबल टेनिस मुख्यालय इसका है आपका लौसाने में ही है, स्विट्जरलैंड या कहाँ है पता नहीं, लेकिन लौसाने है, स्विट्जरलैंड नहीं हो सकता है इसका। भारतीय टेबल टेनिस संघ की स्थापना कब की गई? तो भारतीय अभी पढ़े थे इसको उन्नीस सौ अड़तीस, ग आंसर आपका सही होगा। भारतीय टेबल टेबल टेनिस संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका 19 का आपका नई दिल्ली में है, है ना, टेबल टेनिस संघ। टेबल टेनिस खेल में सर्वप्रथम अर्जुन पुरस्कार किसे व कब मिला? तो उन्नीस सौ I think इसका बीस क्वेश्चन का आंसर है जे सी बोहरा उन्नीस सौ इकसठ में, है ना। इसमें लिख दिया गया है प्रथम, सर्वप्रथम सर्वप्रथम दिया गया था उन्नीस सौ इकसठ में ही जे सी बोहरा को मिला था। चलिए ट्वेंटी वन क्वेश्चन लेते हैं। टेबल टेनिस खेल में प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे मिला? तो प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार जो मिला था इसमें आपका ट्वेंटी वन का आंसर है घ, इनमें से कोई नहीं। मंजीत दुआ, श्री जी बोहरा, ये तो ये है द्रोणाचार्य नहीं था, इसको वो मिला था। मोन्टू घोष ये भी नहीं है। बाईसवां क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित सॉरी निम्न में से टेबल टेनिस खेल की विश्व एकल पुरुष प्रतियोगिता कौन सी है? तो पुरुष प्रतियोगिता है, आ, बताइए आंसर क्या होगा? क, सेट ब्राइड वॉश, सेट ब्राइड वॉश, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री, निम्न में से टेबल टेनिस खेल की विश्व एकल महिला प्रतियोगिता कौन है, कौन सी है? तो तेईस का जो आंसर है ग, जी जिस्ट कप। ये ऑटोमेटिक आप लोग जान जा रहे होंगे। टेबल टेनिस खेल की विश्व मिश्रित युगल प्रतियोगिता का नाम क्या है? तो ये है आपका बर्न बे सॉरी बर्न होता है हैदुसेक, हैदुसेक कप का आंसर सही है। टेबल टेनिस के खिलाड़ी को क्या कहते हैं? तो पैडलर्स सभी भी और पढ़े हैं। चलिए नेक्स्ट छब्बीसवां क्वेश्चन लेते हैं। सॉरी, बर्न बेलाक कप किस खेल से संबंधित है? तो बर्न बेलाक जो खेल है आपका हमारे यही टेबल टेनिस से ही है, ग आंसर सही होगा। आईटीटीएफ की फुल फॉर्म क्या होता है? तो इंटरनेशनल टेबल टेनिस क्या होगा? इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन होगा, का आंसर इसका सही होगा। अट्ठाईस का देख लेते हैं। टेबल टेनिस खेल में टेबल की माप क्या होती है? तो टेबल की माप क्या होती है? तो ये होता है माप two point seven four into one point five two five metre. इसे हम फीट में भी देख सकते हैं। तो ये पाँच फीट और नौ फीट, लंबाई नौ फीट कन्वर्ट करेंगे दो दशमलव चार सात चार को तो ये नौ फीट होगा और ये पाँच फीट होगा। नेक्स्ट देखते हैं, क्योंकि इसको फीट में ही दिया जाता है क्वेश्चन को। टेबल टेनिस में टेबल की प्लेइंग सरफेस प्लेइंग सरफेस होगा ये। प्लेइंग सरफेस ज़मीन से कितने फीट ऊपर होता है? तो ये ढाई फीट ऊपर होता है, छिहत्तर सेंटीमीटर। टेबल टेनिस खेल की टेबल टेबल में कितनी टांगें होती हैं? तो इसमें चार तो टांगें हो, आई रहती हैं, उसको, उस, वो दो दो पार्ट में और डिवाइड हुआ रहता है तो ये आठ होगा आपका ग आंसर सही है। टेबल टेनिस खेल के कोर्ट को दो समान भागों में विभाजित करने वाली सेंटर लाइन नेट की लंबवत की मोटाई कितनी होती है? तो ये तीन एम एम आपका का आंसर सही होगा, तीन एम एम होता है। पतली से जो लाइन होती है एकदम वाइट कलर का। चलिए, टेबल टेनिस खेल की गेंद का भार कितना होता है? तो ये जो भार होता है आपका टू पॉइंट सेवन ग्राम, यानी घ आंसर सही होगा। टेबल टेनिस दोस्तों कुछ एक आध मिस्टेक होगा तो आप लोग कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि मैं जल्दी जल्दी में अगर गलत हो जाए तो, बाकी लगभग सही होगा। टेबल टेनिस खेल की गेंद का व्यास कितना होता है? तो ये व्यास होता है फोर्टी एम एम का होता है। टेबल टेनिस खेल के रैकेट पर चिपके रबड़ की मोटाई कितनी होती है? तो दो एम एम होते हैं, दोनों साइड दो एम एम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, है ना ये। तो ये टोटल चार एम एम अगर प्लस कर देंगे तो दोनों साइड का दो दो एम एम को, उससे ज़्यादा मोटाई होने पर उसको वो इलीगल हो जाएगा। टेबल टेनिस को कौन से ओलंपिक में शामिल किया गया था? तो 1900 अभी जस्ट ऊपर में हम लोग पढ़े थे इसको, सियोल ओलंपिक 1988 में हुआ है। I T T नहीं, टी टी एफ आई की फुल फॉर्म जो है table tennis federation of India है, तो इसका छत्तीस का, का आंसर सही होगा। उसके बाद देखते हैं, सॉरी ये सैंतीसवां, टेब, टेबल के बाइट है ना, टेबल के जो लाइन की मोटाई कितनी होती है? तो वो होता है आपका क दो सेंटीमीटर होता है, है ना। और रैकेट की जो माप क्या होती है? तो ये रैकेट का जो माप होता है वो आपका सर्कुलर ट्वेंटी सेंटीमीटर होता है, तो इसको याद रख लेंगे, इसको नोट कर लीजिए भले ही। नेट की लंबाई कितनी होती है? नेट की लंबाई होती है आपका वन पॉइंट एट थ्री, यानी कि आपका का आंसर सही है। अब दो क्वेश्चन और लेते हैं। नेट की ऊंचाई कितनी होती है? नेट की जो ऊंचाई होती है आपका आठ इंच या छः इंच, तो आपका ये होता है छः इंच होता है, ठीक है, वेरी इजी। सर्विस कितने अंकों के बाद चेंज की जाती है? तो दो अंकों के बाद चेंज होता है। मैच कितने पॉइंट का होता है? तो ये इक्कीस पॉइंट का होता है। बयालीस का गा आंसर सही होगा। तो दोस्तों, आपको कैसे लगा वीडियो आप ज़रूर बताएँ, और जितना मैं क्वेश्चन किया हूँ उसको रिवाइज़ कर सकते हैं एक बार। ये देखिए, आपको उत्तर माला मैं दे रहा हूँ, पूरा सभी का क्वेश्चन का आपका ये उत्तर माला है। अभी मैंने बयालीस क्वेश्चन पूरा कवर किया है और इसमें से ही क्वेश्चन आएंगे अगर टेबल टेनिस से कुछ बना तो। तो मेरे अगले वीडियो आने की इंतज़ार कीजिए और लाइक सब्सक्राइब करना भूले ना। वीडियो कैसे लग रहा है कमेंट तो ज़रूर करिए, और मेरे दोस्त जो हैं वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ लाइक करना ना भूलें दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।